और ये देखिए हम सोसाइटी का ये डिपो बोलते हैं ना जिसको, सस्ता राशन जहाँ पे मिलता है तो वहाँ पे हूँ मैं। और मैंने जो है वो सोसाइटी का सामान लिया, डिपो का सामान लिया और यहाँ से ऐसा जैसा दिखता है कुछ। और ये देखिए ये है हमारे जहाँ से हम जो है सस्ता राशन लेते हैं वहाँ। और मैं बोल भी रहा था कुछ पर पीछे बहुत साउंड हो रही थी ना गाड़ियों के आने जाने की, तो मैं जो है वो पीछे की आवाज़ को मैंने काट दिया। और यहाँ पे देखिए राशन लेने सभी आए हैं। पता कैसे देते हैं हमारे यहाँ राशन, जैसे आ, मतलब गांव-गांव को बुलाया जाता है कि आज इस गांव की बारी है, कल इस गांव की बारी है। और ये है आ, हमारे इंद्र जी, तो ये मतलब सामान देते हैं यहाँ पे। और ये सभी जो है वो राशन लेने आए हैं। और ये देखिए, और इस बंदे की एक खासियत है, ये जितना सामान ना ऐसे ही मतलब बम्बू से डालता है ना थैलियों में, तो वो पूरा पूरा ही डाल देता है ऐसे ही। फिर अगर देखो अभी तोलेंगे ना पूरा पूरा ही होगा, तो बाद में तोला जाता है। पर इसमें थोड़ा सा जैसे सौ ग्राम, दो सौ ग्राम या ढाई सौ ग्राम ज़्यादा होगा बस। इसको पूरा अंदाज़ा हो चुका है कि कैसे जो है वो कितना राशन कितने को कैसे डालना है। तो ये भी एक मतलब हर रोज़ का तजुर्बा है इसका। और हमें जो है यहाँ पे ना सस्ता राशन दिया जा रहा है। देखिए कोई ना बात करने को राज़ी नहीं होता यहाँ पे कि वीडियो पे बात करें, शर्म करते हैं बस, पता नहीं क्यों ये शर्म करते हैं लोग। पौने आठ हो गए और अब उठी हमारी भावना। देखिए भावना रानी, भावना रानी और मेरे व्रत होता है हर रोज़, है ना भाई? हाँ तो आठ बजे जल्दी नहीं उठ गई तू यार, क्या है है बाबू?
नौ के बजे उठना।
इतनी जल्दी क्यों था?
ये देखिए,
देखो इनसे अच्छा तो ये है, हिमांशु से भी अच्छा है, पाँच बजे उठ जाता है। हैं?
रात को सोता ही है।
रात को कहाँ सोता है?
बाबू बाबू बाबू
क्या? रजाई लगे होना इ'यां ती रखे होना ना ते हाथ इत्थे सिर।
नथो नथो नथो।
आँखें बंद कर रही है अभी भी उठ जा मुँह तो धो ले पहले।
हाँ तुम
यार ना तू सीधे ही ना फटाफट है ना और तब तक तू वो कर ले पूजा कर ले फिर नहाने के बाद फटाफट।
ए
दो मिनट।
दो मिनट थक आई है मुझे थके हुए को क्यों ऐसा बोला जा रहा है? है ना? <laughs> ये क्या खावा तीजो है? ऐसा क्यों किया?
ए जा उठाने उठने राजा।
ओहो।
क्या हिमांशु नहीं करा करेड़ा बदतमीज सारा।
आज सर इधर आ जाओ इधर आ जाओ।
दीदी के पास आ जाओ।
दीदी के पास आ जाओ। आंटी के आंटी के पास आ जाओ।
बस करो दादू
हेलो जानू है ना?
और क्या सब कुछ
हो हेलो लग्गा तू करने?
नहीं बापना
रहने दे ये नहीं कहना खेल लो मैं।
तो पुनः
दौड़ी दौड़ी की खेलो आती है जान
देख रहा यही बाबू।
खेड़े सकते खेड़े बहुत।
यहाँ पे मीनाक्षी जो है वो आटा गूंद रही है और ये अपने खाने की तैयारी कर रहे हैं और हमारे तो मेरे और भावना के तो व्रत होता है तो ये तीन तीन चार जने होते हैं खाने वाले तो इनके लिए जो है ये चपातियों को हाँ चपातियों की तैयारी की जा रही है और आटा गूंद रहे हैं। और देखिए ये ना है भगवान दौड़ दौड़ के हिमांशु और ये दोनों एक जैसे शरारती हैं, ये दोनों बस लड़ते रहते हैं। और ये ये देखिए <laughs> ये ये इसके स्टाइल ही बहुत ख़तरनाक है। इस ये जो ये टाइगर है ना, इसका नाम टाइगर है। कई पूछ रहे थे ना कल भी कि इसका नाम क्या है, तो इसका नाम टाइगर रखा है। और यहाँ पे बन गया है जी आटा। और अभी आपके साथ शेयर कर रहे हैं हम, ये देखिए ये पंडोल है। तो pandolkirecipe हम जो है वो बना रहे हैं, आज आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। तो पंडोलों को पहले जो है हम धो लेंगे अच्छे तरीके से। और pandolkisabji ना बहुत स्वाद होती है, पता नहीं अब मुझे लगती है कि नहीं, पर मुझे तो भाई सच में ही स्वाद लगती है ये पंडोल। और ये देखिए अभी इनको ऐसे छील लेंगे क्योंकि ये ना अभी पक गए हैं। वैसे बिल्कुल जब वो ताज़ा ताज़ा होते हैं ना, हरे हरे, वैसे ताज़ा तो है ही ये, ये मतलब थोड़ी देर पहले ही तोड़े हैं बेल से, लेकिन जो नए नए होते हैं ना जब, तब ये इनको छीलने की ज़रूरत नहीं होती, ऐसे ही धो के जो है काट लेना होता है। तो हमने यहाँ छील लिया है और यहाँ पे हम इसको जो है वो काट लेते हैं सारे पंडोल। और ज़्यादा बारीक भी नहीं करने होते हैं, ज़्यादा मतलब ऐसे ही मीडियम जैसे रखने हैं। और बहुत टेस्टी होते हैं सच में ही। और एक बार आप भी बनाइएगा अगर आपने नहीं बनाए होंगे, वैसे आप लोगों ने बनाया है सब कुछ, बट ये, ये देखिए मसाला इसके लिए जो है वो कूटा जा रहा है। और हम जो है मसाला कूट लेते हैं। और यहाँ पे हमने तेल जो है वो कढ़ाई में रख लिया, थोड़ा सा ही हमने जो है सब्ज़ी बनानी है तो थोड़ा सा ही हमने तेल भी डाला है। तो ऐसा मत सोचना कि ये तड़का जो इतना थोड़ा सा डाला है, तो सब्ज़ी भी हमारे पास थोड़ी है। और ये हमने मसाला भी कूट लिया है। और अब हमारा जो है ये तड़का जो है वो तैयार हो चुका है, मतलब तेल जो है वो गर्म हो चुका है। और ये डाल दिया हमने कढ़ाई में जो हमने मसाला कूटा हुआ था। बस अब इसको जो है वो कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना एक जगह से। और यहाँ पे हमने थोड़ी सी हल्दी जो है इसमें ऐड कर ली। और देखिए भावना कैसे देख रही है झांक झांक के। <laughs> बच्चे बहुत शरारती हैं और बहुत समझदार भी हैं। तो आपने देखा होगा कि ये कितना हमारे साथ जो है वो काम में हाथ बढ़ाते हैं। और अब हमारा तड़का हो गया था तो हमने जो है वो पंडोल जो हमने काटे हुए थे तो वो हमने इसमें जो है वो डाल दिए। और अब अच्छे से जो है हम मिक्स कर लेंगे इनको और काफ़ी देर ऐसे ही फ्राई होने देंगे। ये हो गए जी हमारे। और अब हमने जो है वो नमक इसमें ऐड कर लेना है, जितना हमारे पास सब्जी होगी उस हिसाब से हमने जो है वो नमक इसमें ऐड कर लेना है। तो आपको गाड़ियों की आवाज़ भी आ रही होगी, हॉर्न की आवाज़ भी आ रही होगी। तो मैं ना शॉप पे इसकी एडिटिंग कर रहा हूँ। और ये हमारा जो है देखिए अब थोड़ा सा हमने पानी डाल लेना, ज़्यादा भी नहीं डालना है। अगर आपने ज़्यादा डालना होगा तो चावलों के साथ, अगर आपने खाना होगा तो आप जो है पानी थोड़ा सा ज़्यादा डाल लेना, और अगर आपने चपाती के ही साथ खानी है सब्ज़ी ये तो आप जो है थोड़ा सा ही इसमें जो है वो पानी डालिएगा। और अब हम इसे जो है वो पकने रख देंगे और काफ़ी देर जो है ऐसे ही पकाते रहेंगे। तो चूल्हे पे बने हमारे ये पंडोल, और ये देखिए अब हमारी सब्ज़ी जो है बनके तैयार हो चुकी है। और आप देखिए ये बनी हमारी pandolkisabji। तो जिसे भी मेरी वीडियो पसंद आए प्लीज़ वो शेयर ज़रूर करिएगा, और जिस अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना भाई, और शेयर ज़रूर करिएगा। ओके।